ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज 5 मई 2024 बाबा के महावाक्य बाप समान बनने का सहज पुरसार्त आज्याकारी बनो आज बाब दादा अपने होली हंस मंडली को देख रहे हैं हर एक बच्चा होली हंस है सदा मन में ग्यान रतनों का मनन करते रहते हैं होली हंस का काम ही है व्यर्त के कंकर छोड़ना और ग्यान रतनों का मनन करना एक एक रतन कितना अमूल है हर एक बच्चा ग्यान रतनों की खान बन गए हैं ग्यान रतनों के खजाने से सदा भरपूर रहते हैं आज बाप दादा बच्चों में एक विशेस बात चेक कर रहे थे वक्या थी ग्यान वा योकी सहज धारना का सहज जाधन है बाप और दादा के आग्याकारी बन चलना बाप के रूप में भी आग्याकारी शिक्षक के रूप में भी और सत्गुरू के रूप में तीनों ही रूपों में आग्याकारी बनना अर्थात सहज पुरशार्थी बनना क्योंकि तीनों ही रूपों से बच्चों को आज्या मिली है अमरत वेले से लेकर रात तक हर समय हर कर्तव्य की आज्या मिली हुई है आज्या के प्रमाण चलते रहे तो किसी भी प्रकार की महनत वा मुश्किल अनुभव नहीं होगी हर समय के मंसा, संकल्प, वानी और कर्म तीनों ही प्रकार की आज्या इस्पष्ट मिली हुई है सोचने की भी आविशक्ता नहीं कि ये करें या ना करें ये रायट है या रौंग है सोचने की भी महनत नहीं है परमात्म आग्या है ही सदा स्रेष्ट तो सभी कुमार जो भी आये हो बहुत अच्छा संगठन है तो हर एक ने बाप का बनते ही बाप से वाइदे किये है जब बाप के बने हैं तो सबसे पहले कौनसा वाइदा किया बाबा तन मंधन जो भी है कुमारों के पास धन तो ज़्यादा होता नहीं फिर भी जो है सब आपका है ये वाइदा किया है तन भी मन भी धन भी और संबंध भी सब आप से ये भी वाइदा पक्का किया है जब तन मंधन संबंध सब आपका है तो मेरा क्या रहा फिर कुछ मेरा पन है होता ही क्या है तन मन धन जन सब बाप के हवाले कर लिया प्रवर्ती वालों ने किया है मदवन वालों ने किया है पक्का है ना जब मन भी बाप का हुआ मेरा मन तो नहीं है ना या मन मेरा है मेरा समझ कर यूज करना है जब मन बाप को दे दिया तो ये भी आपके पास अमानत है फिर युद्ध किसमे करते हो मेरा मन परिशान है मेरे मन में विर्थ संकल पाते हैं मेरा मन विचलित होता है जब मेरा है नहीं अमानत है फिर अमानत को मेरा समझ कर यूज करना क्या ये अमानत में खयानत नहीं है माया के दरवाजे हैं मैं और मेरा तो तन भी आपका नहीं फिर दे अभिमान का मैं कहां से आया मन भी आपका नहीं तो मेरा मेरा कहां से आया तेरा है या मेरा है, बाप का है या सिर्फ कहना है, करना नहीं कहना बाप का और मानना मेरा, सिर्फ पहला वायदा याद करो कि ना बोडी कॉंसेस की मैं है ना मेरा तो जो बाप की आग्या है, तन को भी अमानत समझो, मन को भी अमानत समझो फिर मेहनत की जरूरत है क्या कोई भी कमजोरी आती है तो इन दो शब्दों से आती है मैं और मेरा तो ना आपका तन है ना बोडी कॉंसेस का मै मन में जो भी संकल्प चलते हैं अगर आग्या कारी हो तो बाप की आग्या क्या है पॉजिटिव सोचो शुब भावना के संकल्प करो फाल तू संकल्प करो ये बाप की आग्या है क्या नहीं तो जब आपका मन नहीं है फिर भी व्यर्थ संकल्प करते हो तो बाप की आग्या को प्रेक्टिकल में नहीं लाया ना सिर्फ एक शब्द याद करो कि मैं परमात्म आग्याकारी बच्चा हूँ बाप की ये आग्या है या नहीं है वह सोचो जो आग्याकारी बच्चा होता है वह सदा बाप को स्वता ही याद होता है स्वता ही प्यारा होता है स्वता ही बाप के समीप होता है तो चेक करो मैं बाप के समीब, बाप का आज्याकारी हूँ, एक शब्द तो अमरत वेले याद कर सकते हो, मैं कौन? आज्याकारी हूँ या कभी आज्याकारी और कभी आज्या से किनारा करने वाले? बाप दादा सदा कहते हैं कि किसी भी रूप में अगर एक बाबा का संबंध ही याद रहे, दिल से निकले बाबा, तो समीबता का अनभव करेंगे, मंत्र मुआफिक नहीं कहो, बाबा बाबा, वह राम राम कहते हैं, आप बाबा बाबा कहते, लेकिन दिल से निकले बाबा, ह कि मन के लिए तन के लिए या धन के लिए बाबा की आग्या क्या है कुमारों के पास चाहे कितना भी थोड़ा सा धन है लेकिन जैसे बाप ने आग्या दी है कि धन का पोता मेल किस प्रकार से रखो वैसे रखा है वैसे रखा है या जैसे आता वैसे चलाते हर एक कुमार को धन का भी पोता मिल रखना चाहिए धन को कहां और कैसे यूज करना है मन को भी कहां और कैसे यूज करना है तन को भी कहां लगाना है ये सब पोता मिल होना चाहिए आप दादियां जब धारना की क्लास कराती हैं तो समझाती है ना कि धन को कैसे यूज करो क्या पोता मिल रखो कु मालूम है, थोड़े हाथ उठा रहे हैं, नए नए भी हैं, इन्हों को मालूम नहीं है, इन्हों को ये जरूर बताना है कि क्या क्या करना है, निश्चिंत हो जाएंगे, बोज नहीं लगेगा क्योंकि आप सबका लक्ष है, कुमार माना लाइट, डबल लाइट, कुमारों का लक्ष है ना, कि हमको नंबर वनाना है, तो लक्ष के साथ लक्षण भी चाहिए, लक्ष बहुत उचा हो, और लक्षण नहीं हो, तो लक्ष तक पहुँचना मुश्किल है, इसलिए जो बाप की आग्या है, उसको सदा बुद्धी में रख, फिर कार में आओ, बाप दादा पहले भी समझाया है, कि ब्राम्मर जीवन के मुख्य खजाने है, संकल्प, समय और स्वांस, आपके स्वांस भी बहुत अमूल्ले है, एक स्वांस भी कौमन नहीं हो, व्यर्थ नहीं हो, भक्ती में कहते हैं, स्वांसों स्वांस अपने इस्ट को याद करो, स्वांस भी व् जान का खजाना, शक्तियों का खजाना ये तो है ही, लेकिन मुख्य ये तीनों खजाने संकल्प, समय और स्वांस, आग्या प्रमार सफल होते हैं, व्यर्थ तो नहीं जाते, क्योंकि व्यर्थ जाने से जमा नहीं होता, और जमा का खाता इस संगम पर ही जमा करना है, चाहे सत्युग त्रेता में सिरेष्ट पद प्राप्त करना है चाहे द्वापर कल्युग में पूज पद पाना है लेकिन दोनों का जमा इस संगम पर करना है इस हिसाब से सोचो कि संगम समय की जीवन के छोटे से जन्म के संकर्प, समय, स्वास कितने अमूल है इसमें अलबेले नहीं बनना जैसा आया वैसे दिन बीत गया दिन बीता नहीं लेकिन एक दिन में बहुत बहुत गमाया जब भी कोई फालतू संकल फालतू समय जाता है तो ऐसे नहीं समझो चलो पांच मिनिट गया बचाओ समय अनुसार देखो प्रकरती अपने कारे में कितनी तीव रहे कुछ न कुछ खेल दिखाती रहती है कहा न कहा खेल दिखाती रहती है लेकिन प्रकरती पती ब्रामन बच्चों का खेल एक ही है उर्ती कला का तो प्रकर्ती तो खेल दिखाती लेकिन ब्राम्मन अपने उड़ती कला का खेल दिखा रहे हैं कोई बच्चे ने बाब दादा को उड़ीसा के समुद्री तूफान की रिजल्ट लिख कर दी ये हुआ ये हुआ तो वह प्रकर्ती का खेल तो देख लिया लेकिन बाब दादा पूछते हैं कि आप लोगों ने सिर्फ प्रकर्ती का खेल देखा या अपने उड़ती कला के खेल में बिजी रहे या सिर्फ समाचार सुनते रहे समाचार तो सब सुनना भी पड़ता है परन्तु जितना समाचार सुनने में इंट्रेस्ट रहता है उतना अपनी उड़ती कला की बाजी में रहने का इंट्रेस्ट रहा है कई बच्चे गुप्त योगी भी है ऐसे गुप्त योगी बच्चों को बाव दादा की मदद भी बहुत मिली है और ऐसे बच्चे स्वैंबी अचल, साक्षी रहे और वायू मंडल में भी समय पर सहयोग दिया जैसे इस थूल सहयोग देने वाले चाहे गवर्मेंट चाहे आसपास के लोग सहयोग देने के लिए तैयार हो जाते हैं ऐसे ब्रामन आत्माओं ने भी अपना सहयोग शक्ती शांती देने का सुख देने का जो इश्वरिस रिष्ट कारे है वह किया जैसे वह गवर्मेंट ने ये किया फलाने देश ने ये किया फौरन ही अनाउंसमेंट करने लग जाते हैं तो बाप दादा पूछते हैं आप ब्रामनों ने भी अपना ये कारे किया आपको भी अलर्ट होना चाहिए इस थूल सहीयोग देना ये भी आवश्यक होता है इसमें बाप दादा मना नहीं करते लेकिन जो ब्रामन आत्माओं का विशेस कारे है जो और कोई सहीयोग नहीं दे सकता ऐसा सहीयोग अलर्ट होके आपने दिया देना है न या सिर्फ उन्हों को वस्त्र चाहिए अनाद चाहिए लेकिन पहले तो मन में शान्ती चाहिए सामना करने की शक्ती चाहिए तो इस थूल के साथ सूच माथ सहीयोग ब्रामन ही दे सकते हैं और कोई नहीं दे सकता तो ये कुछ भी नहीं है, ये तो रिहर्सल है, रियल तो आने वाला है, उसकी रिहर्सल आपको भी बाप या समय करा रहा है तो जो शक्तियां, जो खजाने आपके पास हैं, उसको समय पर यूज करना आता है कुमार क्या करेंगे शक्तियां जमा है शान्ती जमा है योज करना आता है हाथ तो बहुत अच्छा उठाते हैं अभी प्रैक्टिकल में दिखाना है साक्षी होकर देखना भी है सुनना भी है और सहीयोग देना भी है आकरीन रियल जब पार्ट बजेगा उसमें साक्षी और निर्वै होकर देखें भी और पार्ट भी बजावें कौन सा पार्ट दाता के बच्चे दाता बन जो आत्माओं को चाहिए वह देते रहें तो मास्टर दाता है न इस्टॉक जमा करो जितना इस्टॉक अपने पास जो जो घूंगा उतना ही दाता बन सकेंगे उनत तक अपने लिये ही जमा करते रहेंगे तो दाता नहीं बन सकेंगे अनेग जन्म जो सुरेष्ट पद पाना है वह प्राप्त नहीं कर सकते हैं इसी लिए एक बात तो अपने पास स्टॉक जमा करो शुब भावना स्रेष्ट कामना का भंडार सदा भरपूर हो दूसरा जो विशेष शक्तियां है वह शक्तियां जिस समय जिसको जो चाहिए वे दे सको अभी समय अनुसार सिर्फ अपने पुरुसार्थ में संकल्प और समय दो साथ साथ दाता बन विश्व को भी सहयोग दो अपना पुरुसार्थ तो सुनाया अमरत वेले ही ये सोचो कि मैं आग्याकारी बच्चा हूं हर कर्म के लिए आग्या मिली हुई है उठने की सोने की खाने की कर्म योगी बनने की हर कर्म की आग्या मिली हुई है आग्या कारी बनना यही बाप समान बनना है बस स्रीमत पर चलना ना मनमत ना परमत एडिशन नहीं हो कभी मनमत पर कभी परमत पर चलेंगे तो महनत करनी पड़ेगी सहज नहीं होगा क्योंकि मनमत परमत उड़ने नहीं देगी देगा स्रीमत डबल लाइट बनाती है स्रीमत पर चलना अर्थात सहज बाप समान बढ़ना स्रीमत पर चलने वाले को कोई भी परिस्थिती नीचे नहीं ले आ सकती तो स्रीमत पर चलना आता है अच्छा तो कुमार अभी क्या करेंगे निमंतरण मिला इस्पेशल खात्री हुई देखो कितने लाडले हो गए हो तो अभी आगे क्या करेंगे रिस्पॉंड देंगे या वहां गए तो वहां के यहां आये तो यहां के ऐसे तो नहीं है न यहां तो बहुत मजे में हो माया के वार से बचे हुए हो ऐसा कोई है जिसको यहां मदभन में भी माया आई हो ऐसा कोई है जिसको मदभन में भी मेहनत करनी पड़ी हो सेफ हो अच्छा है बाब दादा भी खुश होते हैं समय आएगा जब यूथ गुरुप पर गवर्मेंट का भी अटेंशन जाएगा लेकिन तब जाएगा जब आप विग्न विनाशक बन जाओ विग्न विनाशक किसका नाम है आप लोगों का है न विग्नों की हिम्मत नहीं हो जो कोई कुमार का सामना करे तब कहेंगे विग्न विनाशक विग्न की हार भले हो लेकिन बार नहीं करे विग्न विनाशक बनने की हिम्मत है या वहां जाकर पत्र लिखेंगे दादी बहुत अच्छा था लेकिन पता नहीं क्या हो गया ऐसे तो नहीं लिखेंगे यही खुश खबरी लिखो ओके, वेरी गुड, विग्न विनाशक हूँ बस एक अक्षन लिखो, ज्यादा लंबा पत्र नहीं ओके अच्छा, मदुबन की भी विशेषता बाब दादा के पास पहुँच गई है मदुबन वालों ने अपने चार्ट भिजे हैं बाब दादा के पास पहुँचे हैं बाब दादा सभी बच्चों को आग्या मानने वाले आग्या कारी बच्चों की नजर से देखते हैं विशेष कारे मिला और एवर रेडी बन किया है इसकी विशेष मुबारक दे रहे हैं अच्छा हर एक ने अपना स्पष्ट लिखा है दादी से आप भी रिजल्ट देखकर क्लास कराना अपनी अवस्ता का चार्ट अच्छा लिखा है बाप दादा तो मुबारक ते ही रहे हैं सच्ची दिल पर सच्चा साहिब राजी होता है अच्छा चारों ओर के बाप दादा के आग्याकारी बच्चों को सदा विग्न विनाशक बच्चों को सदा स्रीमत पर सहथ चलने वाले मेहनत से मुक्त रहने वाले सदा मौज में उड़ने और उड़ाने वाले सर्व खजानों के भंडार से भरपूर रहने वाले ऐसे बाप के समीप और समान रहने वाले बच्चों को बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते कुमारों को भी विशेश अथक और एवर रिडी सदा उड़ती कला में उड़ने वालों को बाब दादा का विशेश याद प्यार बाब दादा ने डाइमन्ड हॉल में बैटे हुए सभी भाई बहनों को دरश्टी देने के लिए हॉल का चक्र लगाया बाब दादा का हर एक बच्चे से बहुत-बहुत-बहुत प्यार है ऐसे नहीं समझें कि हमारे से बाप दादा का प्यार कम है आप चाहे भूल भी जाओ लेकिन बाप निरंतर हर बच्चे की माला जबते रहते हैं क्योंकि बाप दादा को हर बच्चे की विशेशता सदा सामने रहती है कोई भी बच्चा विशेश नहो ये नहीं है हर बच्चा विशेश है, बाप कभी एक बच्चे को भी भूलता नहीं है तो सभी अपने को विशेश आत्मा है और विशेश कारे के लिए निमित है ऐसे समझ के आगे बढ़ते चलो अच्छा, बरदान सदा रुहानी इस्थती में रह सदा रुहानी इस्थती में रहे दूसरों की भी रुह को देखने वाले रुहानी रुहे गुलाब भग रुहे गुलाब अर्था जिसमें सदा रुहानी खुश्बु हो रुहानी खुश्बु वाले जहां भी देखेंगे जिसको भी देखेंगे तो रूह को देखेंगे, शरीर को नहीं, तो सोयम भी सदार रोहानी इस्तिती में रहो और दूसरों की भी रूह को देखो जैसे बाप उचे से उचा है, ऐसे उसका बगीचा भी उचे से उचा है जिस बगीचे का विशेश, स्रिंगार, रूह गुलाब, आप बच्चे हो, आपकी रूहानी खुश्बू अनेक आत्माओं का कल्याण करने वाली है सिलोगन, मर्यादा तोड़ कर किसी को सुख दिया, तो वै भी दुख के खाते में जमा हो जाएगा अच्छा, ओम शांती, ओम शांती, ओम शांती